Hi guys welcome back to my channel कैसे हैं आप सब? And welcome back to the another informative video so आज मैं रिव्यू करने वाली हूँ इनसाइट का pro concealer corrector palette so ये कैसे वर्क करता है? uh, कहाँ पे इसको यूज करना चाहिए? प्राइमर से पहले यूज करना चाहिए प्राइमर के बाद यूज करना चाहिए। सो, बहुत सारे डाउट्स होते हैं कंसीलर करेक्टर पैलेट को uh, लेने के समय पे और ये बहुत ही ज्यादा अच्छा वर्क करता है स्किन पे। सो uh, मैं आपको इन डेप्थ आप, uh, आपको इस प्रोडक्ट के बारे में रिव्यू करूंगी प्लस डेमो भी दूंगी अपनी स्किन पे यूज करके कि मैं इसको कैसे यूज करती हूँ अपनी स्किन पे। आ, इसके अलावा मैं थोड़ा सा आपको बेसिक भी बताऊंगी कि what is exactly a concealer corrector कैसे वो वर्क करता है। So without any further discussion let's jump to the video so basically what is a concealer corrector palette एक कंसीलर होता है जो कि हम लोग अपने बेसिकली डार्क एरियाज पे यूज करते हैं। मैं कह सकते हैं डार्क सर्कल्स पे यूज करते हैं। सेम कंसीलर करेक्टर पैलेट होता है। कंसीलर में आ, सिर्फ आपको ब्राउन शेड मिल जाता है। कंसीलर करेक्टर पैलेट में आपको फाइव टू सिक्स शेड्स मिल जाते हैं। जो कंसीलर करेक्टर पैलेट होता है बेसिकली आपके जो स्किन जो अनइवन स्किन है या जो डिसकलरेशन है डार्क स्पॉट्स है या पिंपल्स है उस पर वर्क करता है कंसीलर करेक्टर पैलेट आज के समय पे मार्केट में बहुत ही ज्यादा अच्छे अच्छे कंसीलर करेक्टर पैलेट आ रहे हैं। आप अलग अलग ट्यूब वाले भी कंसीलर करेक्टर पैलेट ले सकते हैं। बट मेरे पास जो अभी इनसाइट का कंसीलर करेक्टर पैलेट है ये बहुत ही ज्यादा अच्छा है। अगर आप बजटरी में देख रहे हैं तो definitely you can go for this क्योंकि मैं इसको बहुत लंबे समय से यूज कर रही हूँ। बहुत ही ज्यादा अच्छा भी है। एंड प्राइस इसका I think 175 के अराउंड है एंड बहुत ही ज्यादा अफोर्डेबल है। इसमें आपको ऑलमोस्ट सारे शेड्स मिल जाएंगे एंड इवन अगर आपके पास अलग से कंसीलर नहीं है, अलग से कॉन्टोर नहीं है तो आपको लेने की जरूरत नहीं है। इसी में आपको दोनों ये शेड्स में मिल जाएंगे। तो बेसिकली ये जो ऑरेंज वाला कंसीलर करेक्टर है ये आपके जो डार्क एरियाज है डार्क सर्कल्स है वहां पे वर्क करता है। मैं आपको साइड में एक चार्ट दिखा दूंगी तो आप चार्ट से भी समझ जाएंगे कि कौन सा कलर किस कहाँ कहाँ पे यूज कर सकते हैं। Then this green one is आपकी जो रेडनेस है आपके पिंपल्स पे वहां वहां या जहां पे आपके बहुत ज्यादा रेडनेस हो रहा है स्किन पे आप वहां पे ग्रीन कलर को यूज कर सकते हैं। ये डार्क ब्राउन आप बेसिकली आप अप, अपने फेस को कॉन्टोर करने के लिए यूज कर सकते हैं। एंड this light brown तो आप जानते हैं कि आप इसको अपने कंसीलर आईज के नीचे या जहां जहां आपको कंसील करना वहां पे यूज कर सकते हैं। Purple medium to dark skin वाले लोग ज्यादा यूज करते हैं। बेसिकली ये लोग अपने डार्क स्पॉट्स पे या जहां पे हल्का हल्का रेडनेस है वहां पे यूज करते हैं पर्पल वाला। बट जो बहुत ज्यादा यूज आता है ना वो हो वो orange colour concealer corrector palette है। ये बेसिकली बहुत ज्यादा लोग यूज करते हैं क्योंकि जिनको बहुत ज़्यादा डीप डार्क सर्कल्स होते हैं वो तो इसको यूज़ करते ही करते हैं, उसके अलावा ये भी यूज़ करते हैं। येलो बेसिकली जो फेयर स्किन टाइप वाले लोग होते हैं वो ज़्यादा यूज़ करते हैं क्योंकि उनकी स्किन बहुत ज़्यादा फेयर होती है। अगर वो ऑरेंज यूज़ कर लेंगे तो बहुत ज़्यादा दिखेगा। और फेयर स्किन वाले लोग येलो इसलिए भी यूज़ करते हैं कि ताकि वो उनकी स्किन में जाके एब्जॉर्ब हो जाए या उनकी स्किन से मैच कर जाए। चलिए मैं इसको आपको अपने स्किन पे अप्लाई करके दिखाती हूँ कि कैसे ये वर्क करता है। सबसे पहले मैं इसके टेक्सचर की बात कर लेती हूँ। इसका जो टेक्सचर है वो बहुत ज़्यादा क्रीमी टेक्सचर है। आप बहुत थोड़ा सा ही प्रोडक्ट उठाइएगा, एक साथ बहुत ज़्यादा नहीं लगाने की ज़रूरत है। एंड आप इसको ईजिली अपने फिंगर से तो ब्लेंड कर सकते हैं। इसके अलावा आप आप ब्यूटी ब्लेंडर या आप ब्रश से भी, कंसीलर ब्रश से भी उसको ब्लेंड कर सकते हैं। ब्लेंडिंग में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी। इसके अलावा ये बहुत लंबे समय तक तो कह सकते हैं स्टे नहीं करेगा, बट हाँ फोर टू फाइव आवर्स आपके मेकअप को इंटैक्ट रखेगा, बिल्कुल भी हटेगा नहीं। तो काफी अच्छा है, बहुत ही अफोर्डेबल रेंज का भी ये कंसीलर करेक्टर पैलेट है। तो इसका लिंक मैंने जहां से लिया है मैं उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी। तो चलिए पहले मैं आपको डेमो करके दिखाती हूँ। सो, मैंने ऑलरेडी अपनी स्किन को अच्छे से क्लीन कर लिया है, मॉइस्चराइज कर लिया। और जब कोई भी मेकअप करिए ज़रूरी अपनी स्किन को अच्छे से मॉइस्चराइज करना और क्लीन करना, वरना चाहे आप कोई भी है बहुत ही अच्छा भी मेकअप ब्रांड भी आप यूज करेंगे वो भी अच्छा मेकअप निकल के नहीं आएगा। तो it is very important to clean and to moisturise your face properly और अच्छे से मॉइस्चराइज कर लीजिए। कंसीलर करेक्टर को यूज करने से पहले जरूरी आप प्राइमर यूज कर लीजिए। तो मैं मेबलिन का फिट मी प्राइमर यूज कर रही हूँ। तो चलिए इसको यूज करते हैं। तो पहले मैं यूज कर रही हूँ ऑरेंज वाला। मैं बहुत थोड़ा सा ही लूंगी क्योंकि बहुत ज्यादा मुझे डार्क सर्कल्स नहीं दिख रहे हैं। तो बहुत थोड़ा सा इस तरीके से, थोड़ा सा मैं यहाँ पे भी लगाऊंगी। सो, अभी मैं यूज कर रही हूँ ग्रीन, तो थोड़ा सा जहां जहां मुझे रेडनेस हल्का हल्का लग रहा है वहां वहां मैं यूज करूंगी ग्रीन। और मुझे इसमें से कोई ज़रूरी नहीं लग रहा है क्योंकि पर्पल वाला आप डार्क स्पॉट्स के लिए बहुत ज़्यादा डार्क स्पॉट्स है उसके लिए यूज़ कर सकते हैं, तो मुझे बहुत ज़्यादा डार्क स्पॉट्स नहीं लग रहे हैं। तो पहले मैं इसको ब्लेंड करती हूँ। तो मैं आपको अपने फिंगर से ब्लेंड करके दिखाती हूँ और ब्यूटी ब्लेंडर से ब्लेंड करके दिखाती हूँ। तो पहले मैं ऑरेंज वाला ब्लेंड कर लूंगी अपने इसी फिंगर से। बहुत ही अच्छे से ब्लेंड हो जा रहा है क्योंकि इसका टेक्सचर बहुत ही क्रीमी है, इसीलिए बो, मैं बोल रही हूँ कि बहुत थोड़ा सा ही आ, इसको लीजिएगा, थोड़ा लेके पहले अप्लाई कर लीजिए। अगर आपको कम लग रहा है then फिर आप फिर से ले सकते हैं, देख सकते हैं। एक तरफ मैं ब्रश से ब्लेंड करके दिखा रही हूँ।
देख सकते हैं। बहुत ज़्यादा मैं इसको ब्लेंड नहीं करूँगी, हल्का फुल्का तो ऑरेंज कलर दिखेगा ही दिखेगा। इसके अलावा मैं ब्यूटी ब्लेंडर से ये ग्रीन कलर मैं अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। उसी ही जगह पे ब्लेंड करना है। हल्का हल्का कलर दिखेगा but it is not a big issue. वो हल्का आप जब अपना फाउंडेशन लगाएंगे तब मिक्स हो जाएगा उसमें। तो मैंने पूरे पे अपने अच्छे से कंसीलर करेक्टर पैलेट से अपने फेस को अच्छे से कंसील कर लिया है। सो, अब मैं फाउंडेशन यूज कर रही हूँ। मैंने लिया है मामा अर्थ का फाउंडेशन, काफी अच्छा फाउंडेशन। थोड़ा सा ही लूंगी मैं, बहुत ज्यादा सा नहीं, इतना सा ही, थोड़ा सा और बस इसको ब्लेंड कर लेंगे। सो, मैंने बहुत ही अच्छे से ब्लेंड कर लिया है फाउंडेशन को और कितना अच्छे से निकल के। अब मैं थोड़ा सा कंसीलर यूज करूंगी विद द सेम पैलेट, थोड़ा सा अपने डार्क एरियाज पे। वैसे तो मुझे कम, मतलब बहुत ज़्यादा नहीं लग रहा है, बट तब भी थोड़ा सा मैं आपको डेमो दिखाने के लिए भी और इसे से ब्लेंड कर लेंगे। जितने भी डार्क सर्कल्स थे वो बिल्कुल हाइड हो गए हैं। जहां जहां स्पॉट्स या डिसकलरेशन हल्का फुल्का था वहां पे भी बिल्कुल कम हो गया है। तो इतना ज़्यादा इफेक्ट आता है कंसीलर करेक्टर पैलेट को यूज़ करने से। सो, अब मैं अपने मेकअप को अच्छे सेट कर लूंगी। तो मैं पैक का सेटिंग पाउडर यूज़ कर रही हूँ। बहुत ज़रूरी है कि आप अगर लगा रहे हैं तो अपने मेकअप को अच्छे सेट कर लीजिए विद अ लूज पाउडर या कॉम्पैक्ट पाउडर, जिससे भी आप कंफर्टेबल हैं। देख सकते हैं मैंने पूरे फेस पे अच्छे से इसको सेट कर लिया क्योंकि जहां जहां मैंने लगाया था बहुत ही ज्यादा अच्छा निकल के आया है। अब मैं सेम पैलेट से कॉन्टोर लूंगी और थोड़ा सा कॉन्टोर करूंगी अपने फेस को, थोड़ा चिजल्ड। तो मैं यहाँ से स्टार्ट करूंगी हल्का सा इस तरीके से और इस तरीके से हल्का सा यहाँ जहाँ मुझे लग रहा है वहां वहां सेम पैलेट। इसीलिए ये पैलेट बहुत ही ज़्यादा अच्छा है क्योंकि आपको अलग से कुछ लेने की ज़रूरत ही नहीं है इसमें। और इसको मैं अच्छे से ब्लेंड कर लूंगी। ब्लेंडिंग बहुत ही ईजिली हो जाती है क्योंकि बहुत ही ज़्यादा अच्छा इसका टेक्सचर है। फटाफट से मैं इसको ब्लेंड कर लेती हूँ, देन मैं आपसे फटाक से मिलती हूँ। So I am back with my complete makeup और बहुत ही ज़्यादा अच्छे से निकल गया है। देख सकते हैं मैं बिल्कुल आपको क्लोज का लुक दे रही हूँ।
बहुत ही ज्यादा अच्छा निकल के आया है। This concealer corrector is one of the best concealer corrector in affordable category और बजटरी में भी अगर आप देख रहे हैं, क्योंकि इनसाइट के प्रोडक्ट्स ना बहुत ही ज़्यादा अच्छे होते हैं, तो आप डेफिनेटली इसको ले सकते हैं और पहले आप इसको ट्राई कर सकते हैं। और अगर आपको ये पूरा पैलेट नहीं यूज़ करा है तो आप अलग से भी ले सकते हैं कोई भी कलर, क्योंकि अब अलग अलग भी आ रहे हैं मार्केट्स में। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी। ये भी आप बताइएगा कि आपको इसमें से कौन सा कलर बहुत ज़्यादा पसंद आया एंड आपको ये मेरा वीडियो कैसा लगा, नीचे जरूर अपने कमेंट्स मेंशन करेगा। So that's it for the video guys. कैसा लगा ये मेरा वीडियो? अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो मेरी वीडियो को लाइक करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, अपने फ्रेंड्स और फैमिली शेयर करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा। And do follow me on the Instagram and Facebook. मेरी Instagram आईडी है at the rate Vishakha Verma sixty seven and now you can follow me on the WhatsApp. उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी, तो वहां पे मुझे फॉलो करिए। सो, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Love you all, take care, bye.